हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Pharma MCQ में। तो देखिए आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम लोग डिस्कस करेंगे। और देखिए ये जो सीरीज़ है आपका जो हरियाणा का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम होना उसके लिए हमने स्टार्ट करी है। तो उसमें जो है हमने अभी जो है central nervous drug acting C N S and P N S के एमसीक्यूज जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इससे पहले जो है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के जो है हमने हंड्रेड एमसीक्यूज डिस्कस करे है ना। तो इसके पहले दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं और उसमें जो है ए एन एस के ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के एमसीक्यूज़ है। हमने अभी फार्माकोलॉजी स्टार्ट करा हुआ है, हम फार्माकोलॉजी के एमसीक्यूज़ डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो इसमें जो आज के जो MCQ हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सीएनएस और पीएनएस के जो एमसीक्यूज़ हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। और देखिए ये जो है आपके सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो अभी आपका हरियाणा का जो फार्मासिस्ट का एग्जाम है उसके लिए, बाकी एमपी में भी आपका जो है फार्मासिस्ट का एग्जाम की आपके पास डेट है, है ना, तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है। एम्स का फार्मासिस्ट का एग्जाम होना उसके लिए भी है, और जो उड़ीसा में जो फार्मासिस्ट का एग्जाम होना है तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है ये सिपोई फार्मासिस्ट। देखिए सभी के लिए, क्योंकि सिलेबस सेम होता है तो अलग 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 MCQ. देखिए अभी आप लोग कमेंट आते हैं सिपाही फार्मासिस्ट के लिए भी कराइए, तो देखिए ये MCQ सभी जो आपके फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओके, तो इसमें हम फार्माकोलॉजी को बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस करने वाले हैं MCQ के थ्रू। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। देखिए क्वेश्चन है antiviral drug also used in treatment of parkinsonism. तो पार्किंसंस की जो ड्रग होती है उसमें ऐसी एक ड्रग है जो एंटीवायरल ड्रग भी है, ठीक है, वो कौन सी है बताइए। देखिए लीवोडोपा दिया है, एमेंटाडीन दिया है, सिलिजिलिन दिया है, कार्बिडोपा दिया है। तो देखिए जो आपका एमेंटाडीन होता है, ठीक है, डोपामिन फैसिलिटेटर होता है। जो आप एंटी पार्किंसंस का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो उसमें एक कैटेगरी आती है डोपामिन डोपामिन फैसिलिटेटर फैसिलिटेटर, तो जिसमें आपका आता है एमेंटाडीन और रिमेंटाडीन। तो ये जो एमेंटाडीन है ये एंटीवायरल ड्रग है होती है, ठीक है। तो ऐसी कौन सी एंटीवायरल ड्रग है जो एंटी पार्किंसंस भी है, तो वो आपकी एमेंटाडीन हो जाएगी। ध्यान रखना है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, तो देखिए एक बारी मैं आपको इसमें एंटी पार्किंसंस ड्रग्स जो हैं पार्किंसंस डिजीज़ में यूज़ होती है उसका क्लासिफिकेशन रिवाइज करा देती हूँ। देखिए इसमें जो ड्रग्स होती है दो टाइप की होती है, एक तो होती है drug affecting brain dopaminergic system, क्योंकि देखिए पार्किंसंस में क्या होता है डोपामिन का लेवल तो कम हो जाता है, एसिटाइलकोलिन का लेवल ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो इसमें एक तो ऐसी ड्रग यूज़ करेंगे जो अफेक्ट करती है डोपामिनर्जिक सिस्टम को, और एक ऐसी ड्रग यूज़ करते हैं जो कोलिनर्जिक सिस्टम को अफेक्ट करती है, जिसमें आपके सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स आते हैं और एंटी हिस्टामिनिक्स आते हैं। तो एंटी हिस्टामिनिक्स ड्रग्स जो होती है उनको भी पार्किंसंस में यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? Due to their anticholinergic property की वजह से। ओके, तो अभी देखते हैं इसमें, तो पहले तो हमारी है drug affecting brain dopaminergic system. तो इसमें आपके देखिए कौन कौन सी ड्रग आती है। एक डोपामिन प्रिकर्सर आता है जिसमें आपका लीवोडोपा होता है। लीवोडोपा क्या है, डोपामिन प्रिकर्सर होता है, मतलब कि डोपामिन की क्या है, प्रो ड्रग होती है, प्रो ड्रग है डोपामिन की लीवोडोपा। ओके, तो जो डोपामिन है वो एक्टिव ड्रग है, लीवोडोपा एक प्रो ड्रग है। बाकी पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर में आपका आता है कार्बिडोपा एंड बेंसीराजाइड का क्लासिफिकेशन को काफ़ी अच्छे से देखिए क्योंकि बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन बनेंगे कि पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर में कौन सी ड्रग आती है, कार्बिडोपा, बेंसीराजाइड। डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट में कौन सी ड्रग आती है, ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिरिनोल और प्रामिपिक्सोल। फिर माओ बी इनहिबिटर आपका सिलिजिलीन होता है। COMT inhibitor catechol O methyl transferase inhibitor में आपका टोलकैपोन, एंटाकैपोन। डोपामिन फैसिलिटेटर जो हमारा क्वेश्चन था एमेंटाडीन आता है इसमें, ठीक है। अब एक ड्रग होती है जो क्या करती है, कोलिनर्जिक सिस्टम को अफेक्ट करेगी, जिसमें आपके सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स आते हैं और एंटीहिस्टामिनिक्स आते हैं। सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स में आपकी ट्राईहेक्सीफेनिडाइल, बेंजहेक्सोल, प्रोसाइक्लिडिन, बाइपेरिडन ड्रग आएगी। एंटीहिस्टामिनिक्स में प्रोमिथाजिन आता है और फिनेड्रिन आता है। ओके, तो एंटीहिस्टामिनिक्स ड्रग्स की जो एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टी होती है ना, ये एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टीज की वजह से इनको पार्किंसंस डिजीज में यूज करते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा एंटी पार्किंसन ड्रग का क्लासिफिकेशन। तो इस टाइप से मैं आपको सारा क्लासिफिकेशन MCQ के थ्रू ही, देखिए हमने ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम करा, उसको उसमें मैंने सारा क्लासिफिकेशन इंक्लूड कर लिया था ऑलमोस्ट। अब ये सीएनएस है तो इसके देखते हैं दो पार्ट बनते हैं, तीन पार्ट बनते हैं। मैं इसमें सारा क्लासिफिकेशन, कुछ क्लासिफिकेशन मैंने इसमें भी इंक्लूड किया है, बाकी के नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगी उसमें भी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका है monitoring plasma drug concentration is useful while using, ठीक है। तो कौन सी ड्रग है जिसको यूज करते हैं तो उसमें क्या प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन को मॉनिटर करना होता है। Anti hypertensive drug, levodopa, lithium carbonate, MAO inhibitor. तो ये आपकी लिथियम होती है, ठीक है, जो मैनिया में यूज करते हैं, बाइपोलर डिसऑर्डर्स में जो यूज करते हैं लिथियम, लिथियम कार्बोनेट, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन को मॉनिटर करना, करना होता है। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी लिथियम। नेक्स्ट है parkinsonism is a common neurological movement disorder, ठीक है। बोथ एल्डोपा, एल्डोपा का मतलब क्या है, levodopa, okay, and carbidopa. Carbidopa हमने अभी क्या देखा था, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर, ओके। तो इनको यूज करते हैं, इसको लीवोडोपा कार्बिडोपा दोनों को यूज करते हैं, इस कॉम्बिनेशन को बोलते हैं को कैरल डोपा, ठीक है। तो कार्बिडोपा यूज करते हैं, क्यों यूज करते हैं लीवोडोपा के साथ में, देखिए it inhibit L aromatic amino acid decarboxylase. तो अभी हमने देखा क्लासिफिकेशन से पता लग गया हमें कि पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है ये कार्बिडोपा, है ना। बाकी it cross blood brain barrier, तो ये देखिए ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करता, ये पेरिफेरी में ही इसके डिकार्बोक्सिलेशन को इनहिबिट करता है, ओके।
तो ये कि it cross blood brain barrier तो गलत है, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करता। It inhibit MAO A, it inhibit MAO B, तो माओ ए इनिबिटर भी नहीं है, माओ बी इनिबिटर भी नहीं है ये। तो आपका जो पार्किंसंस में ये लीवोडोपा और कार्बिडोपा को यूज़ करता है, तो कार्बिडोपा को क्यों यूज़ करते हैं, तो क्यों it inhibit L aromatic amino acid decarboxylase, ठीक है। तो ये डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम जो होता है, ठीक है, तो उसको क्या करता है, ये इनिबिट करा देता है। ओके, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये क्या करता है, जो लीवोडोपा होता है, लीवोडोपा का डिकार्बोक्सिलेशन होता है जिससे डोपामिन बनता है। Okay, dopamine as it is जो है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाता, इसलिए डोपामिन की प्रोड्रग है लीवोडोपा, इसको देते हैं, ठीक है। अभी अगर लीवोडोपा का पेरिफेरी में ही डिकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा, ठीक है, तो डोपामिन तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर ही नहीं पाएगा, इसीलिए लीवोडोपा के साथ में पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनिबिटर देते हैं ताकि इसका पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा लीवोडोपा जो है ब्रेन में एंटर कर पाए। फिर ब्रेन में एंटर करने के बाद क्या होता है, डोपामिन में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो आपका ये क्लियर हो गया मेरे हिसाब से। ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ, अलग अलग तरीके से रिपीट हुआ है बहुत बार एग्जाम में कि लीवोडोपा को कार्बिडोपा के साथ में देते हैं तो जो है कार्बिडोपा को क्यों देते हैं, क्या करता है इस टाइप से। अभी इस वीडियो में भी अभी आगे भी आएंगे और क्वेश्चन इस टाइप के। देखिए, which of the following anti-seizure drug is also effective in treating trigeminal neuralgia? ठीक है, ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में कौन सी ड्रग देते हैं? Primidone, topiramate, carbamazepine, lamotrigine. Answer is option C, carbamazepine जो होती है ना, ड्रग ऑफ चॉइस होती है ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया के लिए। ओके, और ये क्या है, एंटी सीजर ड्रग है या एंटी एपिलेप्टिक ड्रग भी बोल सकते हैं, ठीक है। इम्यूनोस्टिल्बिन डेरिवेटिव होती है। अभी आगे मैंने एंटी एपिलेप्टिक ड्रग क्लासिफिकेशन भी इंक्लूड किया हुआ है। नेक्स्ट है new anti convulsant drug with a structural analogue of GABA, ठीक है, फेनिटोइन, प्रीमिडोन, गाबापेंटिन या नन, ठीक है। Structural analogue of GABA is gabapentin. Okay, option आपका सी राइट हो जाएगा। तो ये एंटी कन्वल्सेंट ड्रग है। तो देखिए अभी हम देख लेते हैं, एंटी कन्वल्सेंट ड्रग बोल दीजिए, एंटी सीजर ड्रग बोल दीजिए, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग बोल दीजिए। ओके, क्लासिफिकेशन देखिए एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का, बार्बिचुरेट्स में फिनोबार्बिटोन आएगा, डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स में पिरिमिडोन आ जाएगा, पिरिमिडोन क्या डीऑक्सी बार्बिचुरेट। ओके, हाइडेंटोइंस में आपका फेनिटोइन, फॉस्फेनिटोइन, इमिनोस्टिल्बिन्स में कार्बामाजिपिन, ऑक्स कार्बामाजिपिन आता है। अभी कार्बामाजिपिन जो हमने देखा ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में ड्रग ऑफ चॉइस है ना।
और एक है इथो, ये जो है सक्सीमाइड्स में इथोसक्सीमाइड है। एलिफैटिक कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स में वाल्प्रोइक एसिड आता है, डाइवाल्प्रोइक्स आता है। बेंजोडायजेपिन्स में आपका clonazepam, diazepam, lorazepam, clobazam. Phenyl triazines में लैमोट्रिगिन आता है, साइक्लिक गैबा एनालॉग, ठीक है, जो आपसे क्वेश्चन में था cyclic GABA analogue is gabapentin. Newer drugs जो है उसमें आपका विगाबेट्रिन, टियागैबिन, टोपिरामेट, जोनिसमाइड, लिवटिरासिटाम, ये न्यूअर ड्रग्स में आती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है cyclopropane is a local anaesthetic, general anaesthetics, antioxidant या एंटीबायोटिक। तो ये जो आपका जनरल एनेस्थेटिक्स में आता है, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है patient who has received MAO inhibitor may experience severe hypertensive crisis if they ingest. देखिए माओ इनहिबिटर्स जो ले रहे हैं, जो पेशेंट्स होते हैं जिनको माओ इनहिबिटर्स दे रहे हैं, तो उनको अगर टायरामिन कंटेनिंग फूड दे देते हैं तो उससे क्या होता है, हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो जाती है। तो इसमें चीज़, बियर, फिश क्या है, टायरामिन कंटेनिंग फूड्स होते हैं। आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। नेक्स्ट है indicate the local anaesthetic agent which has a short duration of action. ठीक है, लोकल एनेस्थेटिक्स की क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन में आपका आता है प्रोकेन एंड क्लोरोप्रोकेन आता है। देखिए lidocaine, procaine, bupivacaine, ropivacaine, answer is option B, procaine जो है शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन वाले लोकल एनेस्थेटिक्स में आ जाएगा। ओके, बाकी क्लासिफिकेशन एक बार देख लीजिए। शॉर्ट ड्यूरेशन वाले में आपका प्रोकेन, क्लोरोप्रोकेन आएगा। इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है लिडोकेन का, प्राइलोकेन का। लिडोकेन क्या है, इंटरमीडिएट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन वाला लोकल एनेस्थेटिक्स है। और लॉन्ग ड्यूरेशन में आपका टेट्राकेन, ब्यूपिवाकेन, रोपिवाकेन, डाइब्यूकेन, जिसमें सिंकोकेन आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका है लोकल एनेस्थेटिक्स के बारे में। नेक्स्ट है which is not a synthetic local anaesthetic. तो देखिए सिंकोकेन, लिग्नोकेन, कोकेन, बेंजोकेन। ठीक है, तो आपका जो सिंथेटिक लोकल एनेस्थेटिक नहीं है, बताइए कौन सा नहीं है, तो कोकेन जो है वो सिंथेटिक में नहीं आता, ओके, नेचुरल में आता है। नेक्स्ट है सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स के बारे में पूछा हुआ है। एक तो आपके पेरिफेरली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स होते हैं, एक सेंट्रली एक्टिंग। तो सेंट्रली एक्टिंग में कौन कौन सी ड्रग आती है, देखिए बैक्लोफन, क्लोरमीजोन, डायजेपाम, तीनों ही सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स। Answer is option D, all of the above. Okay, next है which of the following is GABA A receptor agonist. तो गाबा ए रिसेप्टर एगोनिस्ट में कौन सी ड्रग आती है, मस्सीमोल, गाबाजिन, फ्लूमाजिनिल, नन। तो आंसर इज ऑप्शन ये फर्स्ट वाला हो जाएगा ऑप्शन पी, मस्सीमोल जो है गाबा ए रिसेप्टर एगोनिस्ट होता है। और गाबा बी रिसेप्टर एगोनिस्ट कौन सी ड्रग होती है बताइए, गाबा बी रिसेप्टर एगोनिस्ट में आता है आपका कौन सा, बताइए, बैक्लोफन। ओके, नेक्स्ट, और जो फ्लूमाजिनिल जो है ये बेंजोडायजेपिन रिसेप्टर, बेंजोडायजेपिन जो एंटागनिस्ट होता है ना, वो होता है फ्लूमाजिनिल। नेक्स्ट है two halo aryl group present in haloperidol. Haloperidol जो होती है बुटायरोफिनोन डेरिवेटिव होती है, एंटीसाइकोटिक ड्रग्स में जो आपके बुटायरोफिनोन्स आते हैं उसमें आपका हेलोपेरिडोल आता है, ठीक है। तो इसके स्ट्रक्चर पे थोड़ा सा क्वेश्चन है, तो देखिए इसमें जो दो हेलो अराइल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, फ्लोरीन होता है एंड क्लोरीन होता है, तो इनकी पोजीशन से रिलेटेड है। देखिए ऑप्शंस में है पैरा फ्लोरोफिनाइल, मतलब जो फिनाइल रिंग है उस पर अटैच होते हैं, तो पोजीशन देखिए पैरा पोजीशन है दोनों, इसमें ऑप्शन में फर्स्ट में पैरा और मेटाक्लोरो दिया है, पैरा फ्लोरो, पैराक्लोरो, मेटाफ्लोरो, पैरा, तो देखिए दोनों के दोनों जो ग्रुप है फ्लोरीन और क्लोरीन, ठीक है। पहली बात तो एक फ्लोरीन एक क्लोरीन होता है, तो ब्रोमीन का ऑप्शन तो काट दीजिए, ओके। और ये पैरा पोजीशन पे होते हैं दोनों, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option B para fluorophenyl and para chlorophenyl. Okay, अभी आप चाहें तो इसका स्ट्रक्चर एक बार देख सकते हैं। ये हेलोपेरिडोल का स्ट्रक्चर है, ये दो हेलो अराइल ग्रुप प्रेजेंट है, ये फिनाइल रिंग के पैरा पोजीशन पे प्रेजेंट है। ओके, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, synthetic opioid drug for severe pain. Severe pain के लिए सिंथेटिक ओपियोइड बताइए। ऑप्शंस देखिए, आइबुप्रोफेन दिया है तो ये तो आपका एनसेड्स में आता है, है ना। एनाल्जिन दिया है, ब्यूप्रिनोर्फिन, डिक्लोफिनेक, तो ओपियोइड सिंथेटिक ओपियोइड वाली एक ही ड्रग दी हुई है, कौन सी, ब्यूप्रिनोर्फिन, तो answer is option C. Next है which one of the following is a inhalational anaesthetics. जो आप जनरल एनेस्थेटिक्स पढ़ते हैं ना, उसमें आपके इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स आते हैं और एक इंट्रावीनस एनेस्थेटिक्स आते हैं। तो इसमें जो इनहेलेशन एनेस्थेटिक्स कौन सा है, कीटामिन इंट्रावीनस में आता है, हेलोथेन, प्रोपोफ प्रोपोफोल जो है वो भी इंट्रावीनस है, थायोपेंटल भी इंट्रावीनस है। Answer is option B, halothane जो है इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स में आता है। जनरल एनेस्थेटिक्स के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन, अभी क्लासिफिकेशन भी मैंने इसमें इंक्लूड किया है, अभी आगे देखते हैं। नेक्स्ट है which one of the following is not inhalation anaesthetics. अभी इसमें पूछ लिया इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स में कौन सी ड्रग नहीं आती। ओके, हेलोथेन आता है, क्लोरोफॉर्म है, डाइथाइल ईथर है, थायोपेंटोल, थायोपेंटल जो है ये इंट्रावीनस में आ जाएगा, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। ओके, तो देखिए क्लासिफिकेशन देखिए जनरल एनेस्थेटिक्स का, इनहेलेशन एनेस्थेटिक्स होते हैं जिसमें गैसेस में, गैसेस में एक ही आती है nitrous oxide, N two O laughing gas जो होती है। वोलेटाइल लिक्विड्स में ether, halothane, enflurane, isoflurane, desflurane, sevoflurane. फिर इंट्रावीनस में इंड्यूसिंग एजेंट्स होती है जिसमें आपका thiopentone sodium, methohexitone sodium, propofol और एटोमिडेट आता है। फिर स्लोअर एक्टिंग आपकी ड्रग्स है जिसमें आपका बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम, लोराजेपाम, मिडाजोलाम, और डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया के लिए कीटामिन यूज़ करते हैं और ओपियोइड एनाल्जेसिया के लिए फेंटेनाइल यूज़ करते हैं। ओके, ये डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया के लिए कीटामिन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका question, a drug use in the treatment of parkinsonism. Okay, तो पार्किंसोनिज्म के लिए कौन सी ड्रग यूज करते हैं? देखिए ऑप्शंस में है कार्बिमाजोल। कार्बिमाजोल कहाँ पढ़ते हैं आप? कार्बिमाजोल और मैथिमाजोल क्या है? Anti thyroid drug. Okay, anti thyroid drug में आता है कार्बिमाजोल, मैथिमाजोल, प्रोपाइल थायोयूरासिल। कार्बिडोपा हमने एंटी पार्किंसंस ड्रग देखी, कार्बिडोपा बेंसिराजाइड देखा था ना, पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होते हैं, तो आंसर तो आपका ऑप्शन बी हो गया। बाकी कार्बाकोल दिया है, कार्बामाजिपिन दिया है, answer is option B. Next है all are dopaminergic agonist use in Parkinson's except. तो क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन आ गया, डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट में कौन कौन सी ड्रग आई थी? Bromocriptine, ropinirole and pramipexole. Answer is option D, selegiline. Selegiline is MAO B inhibitor. Okay, question next है सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट। तो सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स में कौन सी ड्रग आएगी? Halothane, succinylcholine, D tubocurarine, mephenesin. Answer is option D, mephenesin is centrally acting muscle relaxant. ये देख लीजिए सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स के बारे में लिखा हुआ है। इसमें आपके एक तो मिफेनेसिन कंजीनर्स आते हैं, जिसमें आपका मिफेनेसिन, कैरिसोप्रोडोल, क्लोरजोक्साजोन, क्लोरमीजानोन, मिथोकार्बामोल आएंगे। ओके, बेंजोडायजेपिन्स आते हैं, diazepam and others. GABA derivative में बैक्लोफन आएगा। सेंट्रल अल्फा टू एगोनिस्ट में टिजानिडीन आता है। ये सारे क्या है आपके जो है सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट्स हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है विच ड्रग इंड्यूस पार्किंसोनिज्म। देखिए पार्किंसंस डिजीज को इंड्यूस करती है कौन सी ड्रग ही आपने बताना है, ठीक है। देखिए एस्प्रिन, हेलोपेरिडोल, थैलिडोमाइड, मिथोट्रिक्सेट। देखिए जो आपकी आ, क्या होती है एंटीसाइकोटिक ड्रग होती है ना, एंटीसाइकोटिक ड्रग जो होती है वो आपकी जो उसमें से देखिए साइकोसिस में क्या होता है डोपामिन बढ़ जाता है, तो एंटीसाइकोटिक ड्रग डोपामिन के लेवल को कम कराती है, है ना। तो ये क्या कर देती है जो पार्किंसंस डिजीज, डोपामिन का लेवल कम हो जाएगा तो उससे क्या पार्किंसंस डिजीज हो जाती है। तो देखिए इसमें जो है हेलोपेरिडोल आपको एंटीसाइकोटिक ड्रग दी हुई है, ठीक है। तो ये क्या इंड्यूस कर देगी, पार्किंसोनिज्म इंड्यूस कर देगी। अब जो ड्रग इंड्यूस्ड पार्किंसोनिज्म होती है ना, ड्रग इंड्यूस पार्किंसोनिज्म, जैसे हेलोपेरिडोल ड्रग है, इससे जो पार्किंसंस इंड्यूस होएगी तो उनके लिए जो देते हैं कौन सी ड्रग देते हैं, सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स जो होते हैं ना, सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स, वो ड्रग इंड्यूस्ड पार्किंसंस में ही देते हैं। ओके, तो आपसे पूछे कि ड्रग इंड्यूस्ड पार्किंसोनिज्म के लिए कौन सी ड्रग देते हैं, तो सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स, जिसमें आपका ट्राईहेक्सीफेनिडाइल, बेंजहेक्सोन, प्रोसाइक्लिडिन, बाइपेरिडन, हमने तीन ड्रग देखी थी। ओके, नेक्स्ट है पिरिमिडोन इज, तो अभी पिरिमिडोन मैंने आपको किसे बताया, अभी क्लासिफिकेशन देखा था हमने एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का, उसमें डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स में आपका पिरिमिडोन आया। क्वेश्चन में बिल्कुल सिंपल पूछा आपसे, antitussive, anti hypertensive, antibiotic, anti convulsant, तो ये क्या है, एंटी कन्वल्सेंट ड्रग होता है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है ट्राईहेक्सीफेनिडाइल इज यूज्ड इन, तो मैंने अभी आपको बताया सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स के नाम बताए, जिसमें ट्राईहेक्सीफेनिडाइल या बेंजहेक्सोल, प्रोसाइक्लिडीन और बाइपेरिडन तीन ड्रग बताई, तो ये वही ट्राईहेक्सीफेनिडाइल है। किस में यूज करेंगे, सेंट्रल एंटीकोलिनर्जिक्स है, पार्किंसंस में यूज करते हैं। ओके, तो सिंपल है, ऑप्शंस देखिए, आंसर में आपके ऑप्शन ए में ही पार्किंसोनिज्म दिया है, answer is option A. Okay, next है carbidopa is useful in the treatment of Parkinson's disease, बिल्कुल सही बात है, यूज करते हैं। अब पूछे क्यों यूज करते हैं, तो अभी बताया पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनिबिटर होता है कार्बिडोपा और बेंसिराजाइड। अब क्यों यूज करते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन को इनिबिट करने के लिए। ऑप्शन देखिए, it is a precursor of levodopa, तो ये नहीं होता। Prevent the breakdown of dopamine, ऐसा भी नहीं है। Promote the increased concentration of levodopa in the nigrostriatum, बिल्कुल सही बात है। क्या करता है, लीवोडोपा का पेरिफेरी में डिकार्बोक्सिलेशन को इनिबिट करेगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो लीवोडोपा है वो ब्रेन में एंटर कर पाएगा। तो ये वही लिखा हुआ है, promote the increase concentration of levodopa in the nigrostriatum, answer is option C बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, बाकी can readily penetrate the CNS, तो सीएनएस को तो पेनिट्रेट करता ही नहीं है ये। ओके, तो answer is option C. Next है drug used as anti convulsant, anti convulsant drug कौन सी है, मैंने अब आपको सारा क्लासिफिकेशन बताया, अभी देख लीजिए। पिरिमिडोन आपके फर्स्ट ऑप्शन में दी है, डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स में आती है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है preferred treatment of status epilepticus is IV administration of. Status epilepticus के लिए क्या देते हैं, इथोसक्सीमाइड, सोडियम वोल्प्रोएट, डायज़ेपाम या क्लोरप्रोमाजीन। ठीक है, तो स्टेटस एपिलेप्टिकस के लिए देते हैं क्या, IV diazepam, answer is option C. Okay, next है correct statement concerning mechanism of action of drug use in parkinsonism. Parkinson's की जो ड्रग है उसके मैकेनिज्म दिए हुए हैं, आपको बताना है, जो क्या बताना है, करेक्ट कौन सा। ओके, देखिए levodopa enhance the synthesis of dopamine. Next है bromocriptine is an agonist as dopaminergic receptor, तो डोपामिनर्जिक एगोनिस्ट में ब्रोमोक्रिप्टीन, रोपिरिनोल, प्रामिपिक्सोल आते हैं, बिल्कुल सही बात है। Amantadine act by stimulate the release of dopamine from storage site, ये बिल्कुल सही है। एमेंटाडीन क्या होता है, डोपामिन फैसिलिटेटर होता है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन जो है ऑल हो जाएगा, ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट है primary mechanism of action of local anaesthetics का प्राइमरी मैकेनिज्म क्या होता है? Blockage of potassium channel, blockage of calcium channel, blockage of sodium channel या ब्लॉकेज ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर एक्शन। तो सोडियम चैनल को ब्लॉक करते हैं, answer is option C. Okay, next है which consideration is not true for phenytoin. तो फेनिटोइन के बारे में कौन सी बात सही नहीं है ये बताना है। हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है फेनिटोइन। ओके, अभी ऑप्शंस देखिए, इट इनिबिट कैल्शियम चैनल, तो देखिए पहला ही ऑप्शन में कैल्शियम चैनल को तो इनिबिट करता ही नहीं है, तो आपका ऑप्शन ए ही राइट हो गया। ओके, नॉट ट्रू लिखा हुआ है ना। स्ट्रक्चरली रिलेटेड टू बार्बिट्यूरेट्स बिल्कुल सही है। Effective against partial seizures and effective against generalise seizure, ठीक है, तो ये भी सही है, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट है which anti epileptic drug act by inhibiting central effect of excitatory amino acids, diazepam, lamotrigine, ethosuximide, topiramate. तो ये आपका लैमोट्रिगिन होता है, option B. Okay, next gingival hyperplasia is related to ethosuximide, gabapentin, phenytoin या वाल्प्रोइक एसिड। जिंजिवल हाइपरप्लाजिया एक ड्रग का इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट है, कौन सी ड्रग का? Phenytoin. Okay, answer is option C. Next general anaesthetics administered intravenously. तो मैंने अभी आपको जनरल एनेस्थेटिक क्लासिफिकेशन बताया, इनहेलेशनल में कौन से आते हैं, इंट्रावीनस में कौन से आते हैं, अब आप आंसर बताइए। फिनोबार्बिटोन, कीटामीन, एलोबार्बिटोल या picrotoxin. Answer is ketamine, option B. Okay, next है drug of choice pro for prophylaxis for manic attack. तो मैनिक अटैक के लिए, मैनिया के लिए एक ही ड्रग पढ़ते हैं हम लोग, कौन सी पढ़ते हैं? लिथियम पढ़ते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा लिथियम। ओके, बाकी हेलोपेरिडोल, क्लो क्लोजापिन दिया है, कार्बामाजिपिन दिया है। नेक्स्ट है स्पेसिफिक बेंजोडायजेपिन एंटागनिस्ट पूछ लिया। Benzodiazepine antagonist use for treatment of diazepam overdosing. Simple benzodiazepine antagonist हमें पता है कौन सी ड्रग होती है, फ्लूमाजीनिल होती है। ओके, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option A flumazenil. Okay, इसमें और ऑप्शंस में आपको मैप्रोबेमेट दिया, हाइड्रोक्सीजिन दिया है, बस्पिरोन दिया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लूमाजिनिल जो है ये क्या है, अमाइड बेंजोडायजेपिन एंटागनिस्ट। नेक्स्ट है फोमीपिजोल इज एंटीडोट ऑफ, ठीक है, mushroom poisoning, benzodiazepine, ethylene glycol poisoning, organophosphorus poisoning. Mushroom poisoning में कौन सी ड्रग देते हैं जरा बताइए? मशरूम पॉइजनिंग में देते हैं क्या? एट्रोपिन। बेंजोडायजेपिन की पॉइजनिंग में क्या देखा अभी हमने?
फ्लूमाजिनिल। इथाइलिन ग्लाइकोल की पॉइजनिंग में फोमिपिजोल, ऑर्गेनोफॉस्फेट्स की पॉइजनिंग में प्रैलिडोक्साइम, प्रैलिडोक्साइम और एट्रोपिन दोनों ही देते हैं। तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी, इथाइलिन ग्लाइकोल की पॉइजनिंग में देंगे फोमिपिजोल, जो अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज इनहिबिटर होता है। ओके, नहीं तो केमिकली फिनोथायाजीन है वो, तो फिनोथायाजीन जो होते हैं उसमें कि, अ, कितनी रिंग है, एक दो तीन या पाँच, तो इसमें तीन रिंग होती है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following drug is five ethyl five phenyl barbiturate barbituric acid. ठीक है, फाइव पोजीशन पे डाई सब्सटीट्यूशन है, एक तो इथाइल है एक फिनाइल है। किसकी बात हो रही है? देखिए बार्बिटोन, मिथाइल बार्बिटोन, साइक्लोबार्बिटोन या phenobarbitone. Answer is option D phenobarbitone. इसमें फाइव पे इथाइल और फाइव पे ही जो फिनाइल है, तो इस फिनाइल को फिनो से रिलेट करके याद कर सकते हैं कि फिनोबार्बिटोन में होता है। ये answer is option D. Next है what is the reason to prescribe carbidopa with levodopa to parkinsonism patients. देख लीजिए यही क्वेश्चन, देखिए तीसरी बार क्वेश्चन आया, देखिए अलग अलग तरीकों से रिपीट होता है ये। देखिए अब वही पूछा कि कार्बिडोपा को लीवोडोपा के साथ में क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं। सिंपल, हमें तो क्लासिफिकेशन याद है, पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है कार्बिडोपा, हमें तो एक ये बात याद है, हमारा इससे आंसर निकल आएगा। देखिए to increase peripheral metabolism of levodopa तो इंक्रीज नहीं करता, to decrease peripheral metabolism of levodopa बिल्कुल सही बात है, जो लीवोडोपा को पेरिफेरल मेटाबॉलिज्म को डिक्रीज करता है, ऑप्शन बी टू राइट हो जाएगा। बाकी to increase metabolism of levodopa in brain ऐसा कुछ होता ही नहीं है, ब्रेन में तो जाता ही नहीं है ये कार्बिडोपा, नन ऑफ these भी नहीं होगा, answer is option two. Next है diacetyl morphine is also known as, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, diacetyl morphine is also known as heroin, answer is option three. Next है which of the following intravenous anaesthetic agent. General anaesthetics में हमने देखे थे इंट्रावीनस एनेस्थेटिक एजेंट्स कौन से होते हैं, ठीक है, तो intravenous anaesthetic agent is analogue of phencyclidine produce dissociative anaesthesia. Simple है, आपको पता ही है डिसोसिएटिव एनेस्थीसिया के लिए मैंने अभी आपको बताई कौन सी ड्रग बताई, कीटामिन बताई है ना, और ओपियोइड एनाल्जेसिया के लिए फेंटेनाइल होता है। Answer is option B ketamine हो जाएगा। ओके, बाकी सारी इंट्रावीनस वाली दी हुई है। ओके, तो आंसर हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है आपका question, identify the drug which form more potent glucuronide conjugate metabolite as compared to parent drug. Aspirin, levodopa, chloramphenicol या मॉर्फिन। तो ये आपका होता है मॉर्फिन, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, मॉर्फिन का जो मेटाबोलाइट होता है वो मोर पोटेंट देन मॉर्फिन होता है। ओके, नेक्स्ट है which narcotic analgesic is considered to be 50 time more potent than morphine. Morphine से 50 टाइम ज़्यादा पोटेंट है, कौन सा है? Codeine, fentanyl, pethidine, diphenoxylate. Answer is option B, fentanyl होता है ये। नेक्स्ट है which local anaesthetics is the ester of para aminobenzoic acid, procaine, bupivacaine, lignocaine या hexylcaine. Answer is option A, procaine. Next है which of the following drug follow zero order kinetic for metabolism. तो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करती है कौन सी ड्रग? सिट्रिजिन, लोराटेडिन, फेनिटोइन या वाल्प्रोइक एसिड। तो हमारी फेनिटोइन आ जाएगी इसमें, ऑप्शन सी, ठीक है, हाइडेंटोइन डेरिवेटिव है। कीटामिन प्रोड्यूस, देखिए कीटामिन वाला क्वेश्चन भी कई बार आया है तो हमें पता ही है क्या। अभी ऑप्शन देखिए, dissociative anaesthesia, inhalation anaesthesia, topical या local anaesthesia. Answer is option A, dissociative anaesthesia. Next, phenothiazines, butyrophenones and thioxanthenes are used in the treatment of depression, pain, sleep disturbances, schizophrenia. तो ये सारी एंटीसाइकोटिक ड्रग है जो साइकोसिस में यूज करेंगे। Answer is option D, schizophrenia. Okay, phenothiazines, butyrophenones, thioxanthenes सारी सारी क्या एंटीसाइकोटिक ड्रग है, ठीक है। अभी आगे वाली वीडियो में एंटीसाइकोटिक ड्रग का क्लासिफिकेशन लेके आएंगे। Okay, next phenobarbitone is dash acting barbiturate. तो फिनोबार्बिटोन जो होता है ये लॉन्ग एक्टिंग बार्बिचुरेट्स में आता है, आपका आंसर हो जाएगा option A, okay, long. Next है which of the following is a MAO B inhibitor. तो एंटी पार्किंसंस वाले का क्लासिफिकेशन में मैंने आपको बताया था माओ बी इनहिबिटर में कौन सी ड्रग आती है, कौन सी बताई थी बताइए। माओ बी इनहिबिटर में आपकी आती है सिलिजिलिन आती है। Okay, answer is option A, selegiline. Next question है आपका which of the following is a pure opioid antagonist. Pure opioid antagonist में तीन ड्रग आती है, कौन कौन सी आती है? नेलोक्सोन आती है, ठीक है, एक होती है नैल्मीफिन, एक नाल्ट्रिक्सोन, नाल्ट्रिक्सोन, ठीक है, और एक होती है नैल्मीफिन, ठीक है। तो ये आपकी है pure pure opioid antagonist. Answer is option D, आपको नेलोक्सोन दिया है। नेक्स्ट है विगाबेट्रिन के ऊपर क्वेश्चन है, vigabatrin produce anti epileptic activity. तो आपको पता ही है एंटी एपिलेप्टिक ड्रग में आपकी विगाबेट्रिन आती है, तो ये एंटी एपिलेप्टिक एक्टिविटी प्रोड्यूस करती है। इसका मैकेनिज्म पूछा है, देखिए potentiate GABA mediated neuronal inhibition by depressing GABA transporter या modify synaptic release of glutamate GABA by binding to a specific synaptic protein, inhibition GABA transaminase enzyme which degrade GABA. तो क्या करती है ये, इस बिल्कुल सही है ऑप्शन सी। क्या करती है, गाबा ट्रांसअमीनेज को इनिबिट करती है, जो क्या करता है गाबा को डिग्रेड करता है, गाबा ट्रांसअमीनेज एंजाइम। तो ये गाबा ट्रांसअमीनेज एंजाइम को ही इनिबिट करती है विगाबेट्रिन। ओके, तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। बाकी नेक्स्ट ऑप्शन में potentiating post synaptic GABA receptor effect लिखा, तो आपका आंसर हो जाएगा option C. Next amantadine in Parkinson's act by. तो जो एमेंटेडीन है पार्किंसंस में यूज करते हैं, तो हमें पता है क्या है ये डोपामिन फैसिलिटेटर होती है एमेंटेडीन, है ना, डोपामिन फैसिलिटेटर।
उसमें अमेंटिडीन आती है। ऑप्शन देखिए stimulate release of dopamine from storage site, तो यही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ही। ओके, बाकी देख decrease the decarboxylation of dopamine, तो नेक्स्ट है increase norepinephrine from adrenaline none, तो answer is option A. Next है most of the local anaesthetics are, तो मोस्टली लोकल एनेस्थेटिक्स क्या होते हैं, esters of the para amino benzoic acid, answer is option A. Okay, next है करेक्ट स्टेटमेंट कंसर्निंग इमीप्रामिन, ठीक है, इमीप्रामिन, ट्रिमीप्रामिन, क्लोमीप्रामिन, सब क्या टी सी एज में आते हैं। ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग, तो एंटी डिप्रेसेंट का क्लासिफिकेशन नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे। ओके, तो ये देखिए it is a T C A tricyclic anti depressant, बिल्कुल सही है। इंक्रीज एंजाइटी नॉर्मल सब्जेक्ट या it is bio transport to a active metabolite desipramine, बिल्कुल सही है। इमिप्रामिन का जो एक्टिव मेटाबोलाइट है वो डेसीप्रामिन होता है, बिल्कुल सही है। Answer is option D, all of the above. Okay, imipramine के बारे में तीनों बातें सही लिखी हुई है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, तो इसमें हमने कर लिए फिफ्टी क्वेश्चंस। अभी एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग बताएंगे, इसके जो फर्दर क्वेश्चंस हैं, नेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, हम अपनी अगली वीडियो में लेके आएंगे। ओके, तो अभी बताइए इसका answer, imipramine is used as tranquilliser, anticonvulsant, antidepressant या एनालेप्टिक। इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.